बिलासपुर कॉंगरेस कमेटी की कमार बंबर ठाकुर को सौंपे जाने पर समर्थकों ने खूब आतिशवाजी की तथा मिठाई बांड कर अपनी खुशी का इजहार किया जैसे ही सोशल मीडिया पर जानकारी मिली कॉंगरेस कारेकरताओं में खुशी की लहर होगी और सभी कॉंगरेस भवन के बाहर एकतरित होगे तथा नाच गा कर इस खुशी का इजहार किया जैला कॉंगरेस कमेटी के नव नियुक्त अध्यक शेवम पूर विधायक बंबर ठाकूर ने कहा कि पार्टी की ओर से उन्हें बहुत महतपूर्ण जिम्मेवारी सौपी गई है जिसके लिए वे पार्टी हाई कमान के सदैव आभारी रहेंगे उन्हें ने कहा कि वे पार्टी की कसोटी पर खरा उतरने का प्रयास करेंगे जबकि जिला के सभी छोटे वा बड़े कारेकरत तता नेताओं को एक मंच पर लाने का भर्सक प्रयास भी करेंगे बंबर ठाकुर ने इस दायत्तों के लिए पूरु मुक्यमंत्री वीर भद्दर सिंग, परदेश परवारी रंजनी पाटिल, सहपरवारी गुर्कीत सिंग, परदेश अदेक्ष कुल्दीप राठाओर तता नेता प्रतिपक्ष मुकेश अगनियोतरी का आभार व्यक्त किय बंबर ठाकुर ने बताया कि हिमाचल कमिटी के अदेक्ष कुल्दीप सिंगर राठाओर बिलासपूर शाहतलाई आ रहे हैं तता बिलासपूर प्रवेश पर उनका भब्य स्वागत किया जाएगा वहीं दूसरी और बिलासपूर कमिटी की कमान बंबर ठाकुर को सौंपे जाने पर उत्साहित कारेकरताओं का कहना है कि पार्टी हाई कमान ने पूर्विधाय का बंबर ठाकुर को कॉंगरिस पार्टी का जिला अद्धिक्ष बनाकर पार्टी को मजबूत परदान की है उन्होंने कहा कि पार्टी को मजबूत करने के लिए सभी कारे करता दिन रात एक करेंगे। उन्होंने शीष नेतरतों का इस ताजपोशी के लिए आभार जिता है तथा कॉंगरेस कमिटी के नए अध्यक्स बंबर ठाकुर को बदाई भी दी। कॉंगरेस अध्यक्स कुनाया गया है। मैं अपने सिर्ष नेतरतों का दिल की घराईयों से धन्यवाद करता हूं। और जो विश्वास मेरे उपर कॉंगरेस पार्टी के नेताओं ने किया है। मैं बखुबी उसको निभाने का रियास करूंगा। भारती जंता पार्टी के जुमलों के खलाफ जूठे गोशनाओं के खलाफ अंधोलन किये जाएंगे। और लोकसवा चुनाओं के अंदर कांग्रेस को विश्वास जिरा से बर्त दिलाई जाएगी। सभी विश्वास में लेकर के काम करेंगे। और कल प्रदेशा ध्यक्स कुलदीव सिंग्र ठाव और जी विलासपुर आ रहे हैं उनका विलासपुर के भागस में भव्यास वागत किया जाएंगे।